लोकसभा चुनाव के नतीजे आने में चंद घंटे बचे हैं। सियासत के इस खेल में किसकी हुकूमत चलेगी। लोकसभा में बहूमत से किसकी सरकार बनेगी। इसका फैसला वोटाउस कर चुके हैं। और ये राज EVM में बंद है। बीजेपी के नेतरित्व वाली एंडिये ने अपकी बार 400 पार का दावा किया, 543 लोकसभा सीटों में से क्या एंडिये 400 पार का आंकड़ा चूपाईगी। या इंडिया आलाइंस इस सपने को चूर चूर करेगी। ऐसे तमाम सवालों के बीच अयोध्या राम मंदर के मुख मैं भाविस्वानी किया हूँ कि तीसरे बार भी यह परधान मंती के रूप में बने हैं। इसलिए यह जो सुना हो रहा है, यह सुनाओं के संबंद में चार तारी को निड़ा हो जाएगा और चार तारी को ही निश्चित हो जाएगा कि उन्हा तीसरी बार भी परधान मंती के रूप में यह बन गए हैं के रूप के रूप को कौनेक्शन भी का होने के बार हुए और आम लला का असिरम ना है उनके उपर इस लिए इस बरशे भी दूणाओ में भी मिलेंगेil अगे और तूसरी वार भी उनको प्रणामांती चाली में सब्सक्राइब करेंगे और अपनी सत्ता पूरा करेंगे इस वरकार जो भी है हमारा असिरबाद है हमारी भविश्बारी है और संतों ने भी उनके लिए भविश्बारी किया है कि हाँ यही प्रजार मंते बनेंगे बता दे 19 एप्रिल 2024 से 1 जून 2024 तक आम चुनावों के लिए मतदान हुए थे देश भर में मतदाताओं का जजबा देखने को मिला यह चुनाव साथ चरुनों में पूरे हुए जिसके बाद नतीज़े कल यानी 4 जून 2024 को जारी किये जाएंगे राम मंदर के मुखे पुजारी आचारे सतिंदर दाज जूई की भविश्यवानी क्या सचु साबित होगी इसका पता चुलेगा कल जब चुनावी नतीजों का इंतजार खत्म होगा